Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 18th of February 2021. तो गाइज आज है तारीख 18 फरवरी 2021 और है थर्सडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को इस कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोग को ये चैनल मिल जाएगा। क्या करना है आपको, इसके ऊपर क्लिक करना है और जाकर इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है। देखो अगर आप लोग को इस तरीके से अगर ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्टली Telegram link के नाम से इस चैनल का लिंक दे दिया है, उस लिंक को क्लिक करके जाकर इस चैनल को अभी ज्वाइन कर लो, क्योंकि यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, डेली बेसिस पे आपको Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं, ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज्वाइन कर लेना। नाउ आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज जो है आप लोगों को मैप के अंदर देखना है अल्जीरिया को कि भाई यहाँ पे अल्जीरिया कहाँ पे इसकी एग्जैक्ट लोकेशन है, किस किस से बाउंड्री शेयर करता है, ये सारी चीज़ें मैप में अच्छी तरीके से देखना और फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे आप लोग को एक क्लैरिटी तो मिलेगी, साथ ही साथ आप लंबे समय तक याद रख भी पाओगे। नाउ ये जो हमारा न्यूज़पेपर एनालिसिस है इसको हम बिल्कुल कंप्लीट एनालाइज करते हैं, प्रीलिम्स प्लस मेंस, यानी कि जितने भी प्रीलिम्स रिलेटेड न्यूज़ होंगी उनको हिट करेंगे, साथ ही साथ एडिटोरियल्स वगैरह डिटेल में देखेंगे। तो एंड तक बने रहना इस कंप्लीट न्यूज़पेपर एनालिसिस में। नाउ बढ़ते हैं आगे। यहाँ पे आता है हमारा सबसे पहला आर्टिकल और पहले आर्टिकल के अंदर बात करी गई है पेट्रोल के प्राइस को लेकर। तो जो पेट्रोल का प्राइस है आज के टाइम पर बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुका है। आप देख पाओगे हंड्रेड रुपीज़ पर लीटर जा चुका है राजस्थान के अंदर। तो जो पेट्रोल का प्राइस है वेडनेसडे में इसने क्रॉस किया हंड्रेड रुपीज़ पर लीटर, ऐसा अभी तक हुआ नहीं है। बट आप देख पाओगे कि कितना ज़्यादा प्राइस जो है इसका बढ़ चुका है। इनफैक्ट पेट्रोल तो पेट्रोल, साथ ही साथ डीजल का प्राइस भी बढ़ चुका है। आप देख पाओगे ninety two point one three rupees हो चुका है पर लीटर। तो अगर हम बात करें तो इसके पीछे का रीज़न क्या दिया है सरकार ने, इसके पीछे का रीज़न ये दिया है कि भाई जो हम लोग क्रूड ऑयल मंगाते हैं विदेश से, ठीक है, क्या मंगाते हैं हम लोग, क्रूड ऑयल। क्रूड ऑयल मतलब कच्चा तेल। फिर उसके बाद इंडिया के अंदर हम उसकी रिफाइनरी करते हैं, उसको अच्छी तरीके से रिफाइन करने के बाद उसका हम पेट्रोलियम पेट्रोल बनाते हैं और फिर जो बाकी सारी चीज़ें होती हैं जैसे ग्लिसरीन वगैरह, ये सारी चीज़ें बनाई जाती हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग क्रूड ऑयल वगैरह मंगाते हैं। तो आ, सरकार का ये कहना है जो क्रूड ऑयल है बाहर ही इसका रेट बढ़ चुका है, तो यहाँ पर इसके रेट बढ़ा दिए जा रहे हैं, साथ ही साथ कुछ टैक्सेस का झोल भी है। तो ये सारी चीज़ आपको देखने को मिलेगी पेट्रोल प्राइसेस के ऊपर।
नाउ उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल है ये वाला, सेकंड आर्टिकल है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, बट यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको जानने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो दो पीएफआई मैन, दो पीएफआई मैन को जो है आप कह सकते हो अरेस्ट कर लिया गया है और करा है यूपी पुलिस ने। उत्तर प्रदेश पुलिस ने वेडनेसडे में इन दो लोगों को अरेस्ट करा। दोनों केरला बेस्ड मेंबर्स हैं। पीएफआई बोला जा रहा है इन्हें, पीएफआई मतलब पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया। और यहाँ पे इनका प्लान ये था कि भाई यहाँ पे पुलिस के द्वारा ये बोला गया कि ये बहुत बड़ा डिजास्टर क्रिएट करने वाले थे, ठीक है। टारगेट था इनका एक कोई लीडर था, दूसरी बात इस टेरर स्ट्राइक्स कर सकते थे ये लोग, यानी कि इनका आप कह सकते हो इनसे आतंकी हमले देखने को मिल सकते थे इन दोनों की वजह से। तो इनको फिलहाल अरेस्ट कर लिया गया है और इसी के ऊपर ये आर्टिकल दिया गया है। ज़्यादा कुछ है नहीं इसके अंदर, मैंने आपको बताया, सिर्फ और सिर्फ इतना ही ध्यान रखो, क्योंकि होता क्या है ना, ये छोटा सा आर्टिकल है, होता क्या है आने वाले टाइम में कल परसों में इस पर एक एडिटोरियल भी आ सकता है, ठीक है। डिटेल में कोई ऑथर यहाँ पे इसके ऊपर आर्टिकल लिख सकते हैं। इस वजह से मैं हर छोटे आर्टिकल का आपको एक ओवरव्यू दे देता हूँ ताकि हम लोगों को आगे जाकर उसमें दिक्कत ना हो, हमें पता हो कि हमने बेस क्लियर किया है, हाँ ये थी इसकी पर्टिकुलर न्यूज़, ठीक है। तो यहाँ था, इसमें ज़्यादा कुछ अभी है नहीं ना। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग ये वाला देख पाओगे। बात क्या हो रही है, उत्तराखंड के अंदर बहुत बड़ा डिजास्टर देखने को मिला, सभी लोगों को मालूम है। ये बहुत बड़ा डिजास्टर हुआ जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों की जान गई, बहुत सारा फाइनेंशियल लॉस हुआ, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स लगाए जा रहे थे वो भी बर्बाद हो गए। नाउ अब जब लोगों की जान गई है तो हमने रेस्क्यू ऑपरेशन जारी किया था कि भाई लोगों की जान बचाई जा रही थी, रिलीफ ऑपरेशन से, और ये तपोवन प्रोजेक्ट में ज़्यादातर काम चल रहा था, क्योंकि हो, हो क्या हुआ क्या था कि तपोवन प्रोजेक्ट के अंदर काफ़ी सारे लोग फंसे हुए थे इस फ्लड के बाद, तो इनको बचाया जा रहा था। नाउ ये जो रेस्क्यू ऑपरेशन है इसको स्लो डाउन कर दिया गया है, कम कर दिया गया, कम कर दिया गया है, क्योंकि हो गए हैं काफ़ी दिन लगातार रेस्क्यू कर ही रहे हैं हम लोग, और अब यहाँ पर ज़्यादा कुछ देखने को मिल नहीं रहा है। अब क्या करना पड़ेगा, टनल वगैरह साफ़ करो, काम जैसे चल रहा था वैसे चलाओ, स्टार्ट करो। अब यहाँ पर ज़्यादा वेट नहीं करना, ज़्यादा रेस्क्यू ऑपरेशन जारी नहीं करना है। तो ये बेसिकली यहाँ पे बताया गया। तो आप देख पाओगे दस दिन के बाद भी यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो रेस्क्यू ऑपरेशन है उन्हें ख़त्म कर रहे हैं, और बताया गया इस डिज़ास्टर की वजह से लगभग अट्ठावन लोगों की जान गई है और दो सौ लोग अभी भी मिसिंग हैं, उनका कोई अता पता नहीं है कि वो लोग कहाँ गए हैं। ओके, तो उत्तराखंड से जो डिज़ास्टर था उससे रिलेटेड हमने एक अपडेट भी ले लिया। नाउ पेज नंबर सेकंड की तरफ बढ़ोगे, बहुत सारे फार्म रिलेटेड आर्टिकल्स हैं तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, एडवर्टीजमेंट है, बिल्कुल नहीं पढ़ने वाले। पेज नंबर थ्री के ऊपर पॉलिटिक्स रिलेटेड आर्टिकल है, बिल्कुल इस पर आप बिल्कुल भी टाइम वेस्ट मत करना क्योंकि ये बेकार है। नाउ पेज नंबर फोर की तरफ बढ़ते हैं। अगेन यहाँ पर पेट्रोल प्राइसेस के बारे में बात करी गई। पेट्रोल प्राइसेस क्रॉस कर चुके हैं हंड्रेड रुपीज़ पर लीटर, बेसिकली ये बताया गया। तो मध्य प्रदेश के अंदर आप देखोगे वहाँ पे भी पेट्रोल प्राइस लगभग nine nine point nine zero पर लीटर पहुँच गया, मतलब हंड्रेड रुपीज़ पर लीटर पहुँच गया। तो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है इस समय, इस वजह से न्यूज़ के अंदर काफ़ी ज़्यादा ये आ, आ चुका है। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं। नाउ आते हैं पेज नंबर एट की तरफ, और पेज नंबर एट पर यही जो आर्टिकल हमने पेज नंबर वन के ऊपर डिस्कस किया वही सेम आर्टिकल है। ना उसके बाद एक ये वाला आर्टिकल आता है जिसके बेसिस पे आज का हमने थंबनेल भी बनाया है, ठीक है। आप देख पाओगे यही वाला पिक्चर यूज़ किया है। बात क्या हो रही है इस आर्टिकल के अंदर, पहले मैं आपको एक हेडिंग रीड कर देता हूँ, फिर उसके बाद हम एक्सप्लेन करेंगे। No records of Chila adjust adjacent to Charminar, ऐसा बोला है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने। एएसआई के द्वारा क्या बोला गया कि भाई कोई रिकॉर्ड नहीं है इस मंदिर का, ठीक है। आप देख पाओगे ये चार मीनार है, हैदराबाद के अंदर है चार मीनार, सभी लोगों को मालूम है। नाउ ये जो चार मीनार है इसके पास में एक मंदिर है, ठीक है, जिसका नाम देते हैं हम लोग भाग्य लक्ष्मी मंदिर। तो भाग्य लक्ष्मी टेम्पल इस मंदिर का नाम है और ये जो टेम्पल है ये सटा हुआ है, ठीक है, चार मीनार से सटा हुआ है। मतलब कि आप कह सकते हो जो ये मंदिर है इसके जो पीछे का हिस्सा है, इसकी जो पीछे की दीवार है मंदिर के, वो चार मीनार की ही दीवार है, बिल्कुल सटा हुआ है। नाउ अब ये जो मंदिर है इसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। ये इसके बारे में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि भाई हैदराबाद का नाम नगर बदल कर भाग्यनगर रखा जा रहा था, तो हमने वो एक वीडियो बनाया था उसके ऊपर और उसके अंदर डिटेल में डिस्कस किया था भाग्य लक्ष्मी मंदिर के बारे में, है ना, याद होगा बहुत से लोगों को। तो बात क्या करी जा रही है यहाँ पर कि भाई जो ये मंदिर है भाग्य लक्ष्मी टेम्पल जिसका नाम है, ये भाई आया था, ये जब बनाया गया था मर्जर ऑफ हैदराबाद, जब यहाँ पे हैदराबाद जो है स्टेट यूनियन ऑफ इंडिया के साथ मर्ज हुआ था, बट यहाँ पे फिर भी कोई रिकॉर्ड्स है नहीं, या सिर्फ इतनी ही सही जानकारी है। और अगर आप लोग आप लोगों को मालूम होगा कि बहुत सारी रिपोर्ट्स वगैरह ये बताती हैं, बहुत सारे लोगों का ये भी कहना है, रिपोर्ट्स नहीं कह सकते हम, बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि भाई जो ये मंदिर है ये है पुराना, कम से कम पंद्रह सौ के आसपास, अगर हम बात करें फिफ्टीन सेंचुरी के आसपास ये मंदिर बनाया गया था, उसके बाद से ऐसे ही है और ये सारी जो है चीज़ें बताई जाती हैं। तो याद रखना कौन सा मंदिर है, भाग्य लक्ष्मी टेम्पल। तो याद रखना कहाँ पर है, हैदराबाद, चार मीनार से बिल्कुल सटा हुआ है ये भाग्य लक्ष्मी टेम्पल। ये सारी चीज़ें किसने बताई हैं, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने। भाई आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया इनका काम ही होता है ये सारी चीज़ें की खोज करना, ठीक है। जैसा आप लोगों को मालूम होगा हड़प्पन सिविलाइजेशन की पूरी तरह से खोज करी, वहाँ पर जो है पॉटरीज वगैरह जितनी भी यहाँ पे आप कहोगे कि मटके मटकी ये सारी चीज़ें पुराने ज़माने में क्या क्या इस्तेमाल करते थे लोग, ये सब खोद खाद के कौन निकालता है, वो निकालते हैं आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया वाले। Okay, now article number sorry page number nine के ऊपर तरफ चलते हैं। यहाँ पर बात करी गई है फार्मर प्रोटेस्टिंग से रिलेटेड। भाई जो फार्मर्स हैं उन्होंने गुहार लगाई है, आज रेल रोको का चलेगा, रेल रोको मतलब रेल रोको के नाम से ये लोग कंडक्ट करने वाले कैंपेन, और जो है ये दोपहर से लेके शाम चार बजे तक कंडक्ट करवाया जाएगा। यानी कि रेल को रोकने के लिए यहाँ पे फार्म यूनियंस ने गुहार लगाई है। क्यों कर रहे हैं ये लोग कि भाई जो गवर्नमेंट है कि गवर्नमेंट अपने स्टेप उठाए, जो फार्म लॉज लेकर आई है गवर्नमेंट ने तीन फार्म बिल्स बेसिकली लेकर आई थी और उन फार्म बिल्स के खिलाफ ही फार्मर्स हमारे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लगातार पाँच महीने हो चुके हैं। तो इसी को लेकर यहाँ पर ये लोग आज के दिन रेल रोको का करने वाले हैं, रेल को रोकने वाले हैं। कब से कब तक? दोपहर से शाम चार बजे तक। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है, इंडिया ने गिफ्ट किए हैं या फिर इंडिया गिफ्ट करने वाला है। भाई अनाउंसमेंट कर दी गई है इंडिया के द्वारा कि वो गिफ्ट करेगा दो लाख वैक्सीन डोजेस को। किसको? जो यूएन के पीस कीपर्स हैं, यूनाइटेड नेशन के जो पीस कीपर्स हैं, उन लोगों को ये दो लाख वैक्सीन के डोजेस जो है ये हम लोग गिफ्ट करने वाले हैं। तो ये सब अनाउंस करा गया वेडनेसडे में। अब यहाँ पे जो अनाउंसमेंट है ये किसने करी? हमारे external affair minister S Jaishankar Prasad साहब ने। और इन्होंने बताया कि भाई जो यूएन के जो भी पीस कीपर्स लोग हैं उन्हीं सब लोगों को यहाँ पर क्या होगा, दो लाख वैक्सीन के डोजेस जो हैं हम लोग गिफ्ट में देने वाले हैं। तो एक बहुत बड़ा स्टेप यहाँ पे उठाया जा रहा है हमारे इंडिया की साइड से। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आता है ये वाला, बात करी गई है इंडिया और चाइना से रिलेटेड, बात करी गई है यहाँ पर पैगोंग डिसएंगेजमेंट के बारे में। तो आप लोगों ने देखा अभी जो पैगोंग वाला एरिया है वहाँ पर इंडिया और चाइना के बीच में काफ़ी लंबे समय से डिस्प्यूट चल रहा था, ठीक है। आप कह सकते हो लगभग एक साल हो गया इंडिया और चाइना के बीच में स्टैंड ऑफ जारी था। अभी तक क्या था, बॉर्डर पर इधर से इंडिया के सोल्जर्स खड़े थे, इधर से चाइनीज़ के सोल्जर्स खड़े थे और काफ़ी हद तक झड़प भी देखने को मिली है दोनों के बीच में। काफ़ी बार ऐसे डिस्प्यूट देखने को मिले कि भाई हमारे भारत के जवान भी शहीद हुए। उसके बाद बहुत सारी चीज़ें ऐसी देखने को मिली हैं कि भाई यहाँ पर आप देख सकोगे कि जिससे कि इंडिया चाइना के रिलेशंस ख़राब हुए हैं। फिर उसके बाद क्या हुआ, हमारे भारत ने बहुत सारे चाइनीज़ ऐप्स को बैन कर दिया, टिकटॉक को बैन कर दिया, इस तरीके की चीज़ें हम लोगों ने देखनी स्टार्ट कर दी। फिर फाइनली जो है काफ़ी सारी कमांडर लेवल की टॉक हो चुकी हैं और नाइन्थ का नाइन्थ लेवल की टॉक हुई। जैसे ही नाइन्थ लेवल की टॉक हुई उसके अंदर डिसाइड करा गया कि जो इंडिया और चाइना है वो दोनों रेडी हो चुके हैं कि भाई वो पीछे हट जाएंगे इस एरिया से, ये डिसएंगेजमेंट डिसएंगेजमेंट करेंगे यहाँ पर, यानी कि इंडिया अपने सोल्जर्स को पीछे खींचेगा और चाइना अपने सोल्जर्स को पीछे खींचेगा और जो ये बॉर्डर एरिया है यहाँ पर ये लोग शांति को मेंटेन करेंगे, ठीक है। तो ये जो डिसएंगेजमेंट की चीज़ें हैं ये कंप्लीट हो जाएंगी, कम से कम आने वाले दो से तीन दिन में हम लोग पूरी तरह से इसको कंप्लीट कर देंगे। ये ऑफिशियल डेटा है। तो जो ज़्यादा से ज़्यादा विड्रॉवल है वो लगभग हो चुका है और काफ़ी हद तक विड्रॉवल आने वाले दो से तीन दिन में कंप्लीट हो जाएगा और जो है यहाँ पर शांति बनाने के काम जारी कर दिया जाएगा। Now page number ten की तरफ बढ़ेंगे। पेज नंबर टेन पर हमारे पास एक आर्टिकल ये वाला है, बात करी गई है भाई सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई एक फाइल करी जाए चीज़ को। ये क्या फाइल करेगा, छोड़ो यहाँ पर हम लोग अलग से समझते हैं क्या है, ठीक है। इजी तरीके से हमारा काम क्या है, हमारा काम है न्यूज़पेपर को बहुत ही ज़्यादा ईजी बनाना। तो देखो हुआ क्या, सरकार क्या बोल रही है? सरकार ने बोला जो चार धाम प्रोजेक्ट है, चार धाम प्रोजेक्ट क्या है मैं भी आपको बताऊंगा, ठीक है। जो चार धाम प्रोजेक्ट है उसका कहीं से कहीं तक लिंक नहीं है उत्तराखंड के डिजास्टर के बीच में। अभी हमने उत्तराखंड के अंदर डिजास्टर देखा तो उसके पीछे यहाँ पर काफ़ी हद तक बोला जा रहा था कि भाई जो सरकार का चार धाम वाला प्रोजेक्ट है ना उसकी वजह से ये हो सकता है। तो सरकार ने मना कर दिया कि भाई ऐसा कुछ भी नहीं है। सरकार ने पूरी तरह से मना करा कि जो चार धाम प्रोजेक्ट है उससे कोई लेना देना नहीं उत्तराखंड के डिजास्टर का। नाउ सबसे पहले देख लेते हैं चार धाम प्रोजेक्ट क्या है। 899 किलोमीटर्स की, यानी आप कह सकते हो 900 किलोमीटर का लंबा प्रोजेक्ट है जो कि कनेक्ट करता है किस किस चीज़ों को। चार धाम आप लोगों को मालूम होगा कौन कौन से हिंदूज के अंदर, गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ और बद्रीनाथ, इन चारों को ये कनेक्ट करता है, ये जो रोड है ये कनेक्ट करती है। बेसिकली यही एक प्रोजेक्ट है। तो बोला जा रहा था कि भाई ये प्रोजेक्ट के अंदर काम चल रहा है, इस प्रोजेक्ट की हम लोग रोड को चौड़ी कर रहे हैं, ठीक है, ये जो रोड है इसको हम लोग और थोड़ा सा चौड़ा कर रहे हैं, तो इसी की वजह से तो नहीं हुआ है। तो सरकार ने मना करा नहीं भाई इससे कोई कहीं से कहीं तक इसका कोई लेना देना नहीं है इस काम में, तो इसकी वजह से ऐसा नहीं हुआ उत्तराखंड डिजास्टर। क्योंकि देखो होता हुआ क्या है ना कि जो ये प्रोजेक्ट है बहुत ज़्यादा न्यूज़ के अंदर है कि भाई इससे ग्रीनरी ख़राब हो रही है, एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंच रहा है, एनवायरनमेंट हार्मफुल एनवायरनमेंट को बहुत ज़्यादा हार्म हो रहा है, तो ये सारी चीज़ें बहुत सारी न्यूज़ आती रहती है इस चारधाम प्रोजेक्ट को लेकर। तो सरकार ने मना करा कि भाई नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ कहीं से कहीं तक नहीं है कि उत्तराखंड का डिजास्टर इस पर डिपेंड हो, है ना। नाउ अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। बात करी गई है आईएसएल डिक्शनरी के बारे में। तो आईएसएल डिक्शनरी क्या है मैं अभी आपको बताऊंगा। इस आर्टिकल को हमने आज के सुबह के Daily Current Affairs के वीडियो में भी डिस्कस किया है डिटेल के अंदर कि भाई जो आईएसएल की डिक्शनरी को रिलीज करा गया है उसके अंदर दस हज़ार टर्म्स हैं। तो 2020-21 की जो सॉरी 2021 वाली जो लेटेस्ट है थर्ड एडिशन, थर्ड एडिशन इस डिक्शनरी को लॉन्च कर दिया गया है। इस डिक्शनरी को हम लोग बोलें तो I S L Indian sign language, इसमें होता क्या है भाई, हाथ से साइन बने हुए हैं, ठीक है। जैसे कि हम लोग बनाते हैं ना, जैसे हैंड से साइन बना दिया, तो हमारे हाथ के जो साइन होते हैं, ताकि जो गूंगे वगैरह लोग हैं, जो भी डिसेबल लोग हैं, ठीक है, जो कम्युनिकेट नहीं कर पाते हैं, तो वो लोग अपने साइन के थ्रू, अपने इशारों के थ्रू बात कर सके। तो वो इशारों के ऊपर डिक्शनरी पहले भी ला चुके हैं हम, पहली एडिशन आई थी डिक्शनरी की, उसमें तीन हज़ार टर्म्स थी कुछ। फिर उसके बाद दूसरा एडिशन हम लेकर आए थे जिसके अंदर छः हज़ार टर्म्स थी। नाउ अब हमने थर्ड थर्ड एडिशन को रिलीज़ कर दिया है, इसके अंदर दस हज़ार टर्म्स हैं, पहले की छः हज़ार भी इंक्लूड हैं और चार हज़ार नई टर्म्स हैं। तो ये एक डिक्शनरी ला चुके हैं ताकि जो डिसेबल लोग हैं वो आपस में कम्युनिकेट कर सकें by using these signs, sign का इस्तेमाल करके अपने हाथ से साइन बना बना कर, ठीक है। नाउ उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे बात करता है हेल्थ मिनिस्ट्री बोल रही है कि भाई सेल्फ रजिस्ट्रेशन हो चुका है अब यहाँ पे जारी कोविड नाइन्टीन के लिए। तो जो कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन है उसके लिए आपको जल्दी अब क्या करना पड़ेगा, सेल्फ रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन कहाँ पे करना है, कोविन ऐप पर करना है, ठीक है। आप लोगों को मालूम होगा, मैंने पहले भी बताया है किस तरीके से रजिस्ट्रेशन होता है, मैं काफ़ी बार बता चुका हूँ पहले भी।
नाउ जो ये कोविन ऐप है इसका वर्जन 2.0 आ चुका है। ये एक डिजिटल ऐप है। अब यहाँ पे क्या होगा, आप लोग सेल्फ रजिस्ट्रेशन कर पाओगे और आपको बेनिफिट्स मिलेंगे कि आप लोग, आप कह सकते हो कि रेडी हो जाओगे वैक्सीन लेने के लिए। नाउ अब यहाँ पे हुआ क्या है कि देखो हमने प्रायोरिटी में किन किन लोगों को रखा था जब वैक्सीन को डिस्ट्रीब्यूट करना चालू किया था। 16 जनवरी से हमने वैक्सीनेशन स्टार्ट कर दिया था। प्रायोरिटी में हमने रखा था बहुत सारे लोगों को, जैसे कि हेल्थ केयर वर्कर्स हो गए, फ्रंट लाइन वर्कर्स हो गए, और फिर उसके बाद जो 50 साल से उम्र ज़्यादा है लोगों की, उन लोगों को हम वैक्सीन देंगे। नाउ हमने फ्रंट लाइन वर्कर्स को कवर कर लिया, हेल्थ केयर वर्कर्स को कवर कर लिया, अब बचे हैं जिनकी उम्र 50 साल से ज़्यादा है, तो अब उन लोगों को यहाँ पे कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन दी जाएगी, उन लोगों का रजिस्ट्रेशन करा जाएगा इस कोविन ऐप पर। ओके, now page number 11 की तरफ बढ़ें। यहाँ पर एडवर्टीजमेंट है पूरा का पूरा, तो हमें डिस्कस नहीं करना। पेज नंबर 12 पर भी पूरा एडवर्टीजमेंट है। Now page number 13 पर आएंगे तो यहाँ पे एक आर्टिकल आता है, ये वाला क्या है मैं आपको बताता हूँ। यूएस क्या है, यूनाइटेड स्टेट जो है आने वाले टाइम में पे करने वाला है 200 मिलियन डॉलर्स किसे, W H O, World Health Organization को। देखो पहले यूएस बहुत पहले से ही अमाउंट देता था, एक, एक फाइनेंशियल सपोर्ट देता था डब्ल्यू एच ओ को, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने यहाँ पर इसको भी कट डाउन कर दिया था। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वही कोविड नाइन्टीन की वजह से चाइना से थोड़ा डोनाल्ड ट्रंप का कहना था भाई डब्ल्यू एच ओ मिला हुआ है चाइना से, कोविड नाइन्टीन फैल गया, ये सारी चीज़ों को लेकर तो डोनाल्ड ट्रंप ने यहाँ पर क्या कर दिया था, जितना भी फाइनेंशियल सपोर्ट है वो कट कर दिया था, बोल दिया था कोई डब्ल्यू एच ओ को कोई पैसा नहीं जाएगा। नाउ यहाँ पे आ चुके हैं नए प्रेसिडेंट, सारी चीज़ें बदल चुकी हैं। तो जो आज के टाइम पर यूएस के सेक्रेटरी हैं, अ, कौन है, एंटनी ब्लिंकन। तो इन्होंने अनाउंस किया कि भाई जो कंट्री है वो पे करने वाली है 200 मिलियन डॉलर इस महीने के एंड में ये पे कर दिया जाएगा डब्ल्यू एच ओ को, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को। ये उसको एक सपोर्ट दिया जाएगा ग्लोबल रिस्पॉन्स के लिए कि भाई पेंडेमिक से कैसे लड़ा जाए। उसके बाद भाई जो भी रिफॉर्म्स लाने हैं डब्ल्यू एच ओ को फ्यूचर में, तो इन सब चीज़ों के लिए जो है ये अमाउंट यहाँ पे यूएसए देने वाला है। ना उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे आता है और जो है यहाँ पे बात करी गई है पाकिस्तान को हम लोग एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट के अंदर रखने वाले हैं जून तक, और काफ़ी टाइम हो चुका है हमने पाकिस्तान को, अ, इस ग्रे लिस्ट के अंदर रखा हुआ है। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये उठता है ये एफ ए टी एफ है क्या। एफ ए टी एफ की फुल फॉर्म है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, ठीक है, एक बार यहाँ पे भी देख लो, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। यहाँ पे होता क्या है, जो बॉडी है एफ ए टी एफ, इसका काम है कि भाई कोई भी कंट्री जिसमें टेररिज्म ज़्यादा है, आतंकवाद ज़्यादा देखने को मिल रहा है, या फिर मनी लॉन्ड्रिंग देखने को मिलती है, यानी कि ब्लैक मनी को वाइट मनी में कन्वर्ट कर दिया जाता है, तो ऐसी कंट्री को ये दो लिस्ट बनवे, दो लिस्ट बना के चलती है, उसके अंदर डाल देती है। एक होता है ब्लैक लिस्ट, एक होती है ग्रे लिस्ट। ग्रे लिस्ट मतलब एक वार्निंग लिस्ट है कि भाई अगर कुछ ऐसी चीज़ें हुई आने वाले टाइम पे भी तो उसको ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाएगा। तो फिलहाल यहाँ पे बताया क्या है, बताया ये गया है कि, कि पाकिस्तान को अभी भी जो है ग्रे लिस्ट के अंदर डाल रखा है और वो जून तक इसी लिस्ट के अंदर पड़े रहने वाला है।
Now page number 14 पे ये नहीं कि बिजनेस पेज है ये, और यहाँ पे इकोनॉमिक्स रिलेटेड आर्टिकल आते हैं। तो इस आर्टिकल के अंदर बताया गया जो कैबिनेट है उसने अप्रूव करा है पीएलआई प्लान को टेलीकॉम इंडस्ट्रीज के लिए। अब ये पीएलआई प्लान क्या है? प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव, यानी कि हम लोग क्या करेंगे, अब जो टेलीकॉम इंडस्ट्रीज है, टेलीकॉम से रिलेटेड जितने भी इक्विपमेंट्स होंगे, आप टेलीकॉम क्या हो गया, आपने जितने भी हमारे एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया, ये सब हो गए, टेलीकॉम इंडस्ट्रीज जितनी भी हैं, अब इनका जो पूरी तरह से जितने भी इक्विपमेंट्स होगा उनका प्रोडक्शन जो है वो हम लोग खुद कंट्री में अपने खुद लिए डोमेस्टिकली प्रोड्यूस करेंगे, जिससे कि हम लोग अपनी कंट्री के अंदर चीज़ों को ग्रो कर पाएँ। इससे क्या होगा, काफ़ी हद तक हेल्प मिलेगी और हमारी कंट्री के अंदर जॉब्स भी क्रिएट होंगी। बताया ये जा रहा है कि कम से कम चालीस हज़ार तक जॉब्स जो है वो क्रिएट हो सकती हैं। तो बताया ये गया कि जो यूनियन कैबिनेट है इन्होंने वेडनेसडे में अप्रूव करा कि भाई जो पीएलआई स्कीम है वो जारी करेंगे टेलीकॉम सेक्टर के लिए, और इस सेक्टर में यहाँ पर ये स्कीम जब जारी करेंगे तो फिर इससे बहुत सारी चीज़ें होंगी। जैसे कि हम लोग काफ़ी हद तक चीज़ों को इंपोर्ट करते थे, अब हम उसको इंपोर्ट नहीं करेंगे क्योंकि हम अपनी कंट्री के अंदर खुद उसको बनाएंगे, और साथ ही साथ इंपोर्ट के बजाय हम लोग उसको एक्सपोर्ट करेंगे, जिससे कि हमारी कंट्री के लिए रेवेन्यू जनरेट होगा और वो दूसरी तरफ एक फ़ायदे की बात भी होने वाली है। ओके, नाउ उसके बाद इंडिया की हालत बताई गई है। तो यहाँ पे बोला यह जा रहा है, एक ग्लोबल रेटिंग्स के दौरान बोला जा रहा है कि भाई इंडिया जो है आने वाले टाइम में एक fastest growing emerging market economy बन सकता है। इसमें आने वाले टाइम में हम लोग 10% तक ग्रोथ देखेंगे और बहुत तेज़ी से ग्रोथ होने वाली है भारत के अंदर, ऐसे यहाँ पे ये रिपोर्ट बताती है। चलो अब हम चलते हैं अपने एडिटोरियल्स की तरफ कि आज के एडिटोरियल्स क्या बोलते हैं। तो जो एडिटोरियल का आज का कार्टून पिक्चर है यहाँ पर ये बताता है कि भाई आज के दिन अगर हम देखें तो सरकार के बीच में बहुत ज़्यादा ट्विटर को लेकर आप कह सकते हो लड़ाइयाँ चल रही हैं। और जो लोग क्या है कि ये आप देखोगे ये वाला जो ऐप है ये ट्विटर वाला ऐप है, ये है कू ऐप। इसे बोला जा रहा है कू ऐप एक ऑल्टरनेटिव है ट्विटर का। तो आज के टाइम पर जो बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं, वो ट्विटर से शिफ्ट हो चुके हैं कू ऐप की तरफ कि भाई हम लोग ट्विटर नहीं चलाने वाले क्योंकि ट्विटर पे बहुत सारे डिस्प्यूट देखने को मिल रहे हैं, इंडिया के खिलाफ बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे ट्रेंड हो रही हैं। ठीक है, नाउ स्टार्ट करते हैं एडिटोरियल्स को। ये हमारे आज का एडिटोरियल और जो ये हमारा वीडियो है इसकी एक, एक बहुत ही ज़्यादा खास बात है, एक बहुत चीज़ बहुत ही ज़्यादा अलग बात है, वो क्या है एडिटोरियल को लेकर। देखो प्रीलिम्स रिलेटेड आर्टिकल सभी लोग डिस्कस कर लेते हैं, हम लोग भी डिस्कस करते हैं, हम लोग एडिटोरियल्स को भी डिस्कस करते हैं, बहुत से लोग नहीं डिस्कस करते, लेकिन हम लोग एडिटोरियल्स को दो बार डिस्कस करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। डिस्कस क्या करते हैं, जैसे कि आज का एडिटोरियल है, आज करंट डे वाले एडिटोरियल है, यानी कि जो आज के एडिटोरियल्स हैं इनका हम लोग एक ओवरव्यू लेंगे कि एडिटोरियल क्या बोलना चाहते हैं, समझेंगे, फिर उसको हम लोग अगले दिन रिवीजन भी करेंगे। ठीक है, रिवीजन जो होगा वो डिटेल में थोड़ा सा देखेंगे हम लोग कि सारी चीज़ें क्या-क्या बोली जा रही हैं। अभी हम लोग एक ओवरव्यू लेंगे। तो इसी तरीके से जैसे हमने कल के एडिटोरियल्स थे तो कल हमने इन कल के एडिटोरियल्स का ओवरव्यू ले लिया, आज हम उसका रिविजन करेंगे। तो सबसे पहला जो एडिटोरियल है वो यहाँ पर ये वाला है, बात करता है कि भाई poor state of Indian state, यानी कि भारत में जो पुअर स्टेट्स हैं, गरीब राज्य हैं, उनकी हालत की बताई गई है। जो पैंडेमिक है यानी कोविड नाइन्टीन है भाई, इसने यहाँ पर दिखा दिया क्या है हालत हमारे कंट्री की, ठीक है, और हमें किस तरीके से जो पुअरेस्ट सिटीज़न है उनकी हेल्प करनी पड़ेगी। सबसे पहले अगर हम देखें जो कोविड नाइन्टीन की वजह से लॉकडाउन लगा मार्च में, और फिर उसके बाद आप देखोगे जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं उन्हें बहुत ज़्यादा परेशानी हुई। लगभग दो ढाई तीन महीने तक जो भी ये माइग्रेंट वर्कर्स थे वो अपने घर पर पैदल पैदल जाते रहे। ऐसी सिचुएशन देखने को मिली। बहुत सारी पुअरेस्ट सॉरी पुअरेस्ट स्टेट्स हैं, पुअरेस्ट सिटीज़न हैं, उनकी यहाँ पे हेल्प करनी पड़ेगी। ये चीज़ हम लोग को सिखा दिया है इस पेंडेमिक ने। इस पेंडेमिक से हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ें सीखी भी हैं, जैसे कि हेल्थ सेक्टर को हमें काफ़ी अच्छा करके चलना पड़ेगा, अदरवाइज़ आने वाले टाइम पर ऐसी और भी बीमारियां आ सकती हैं जो कि इंडिया या फिर किसी भी कंट्री की कमर तोड़ सकती हैं। तो उसके लिए अभी से ही इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काम करो, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर अच्छी तरीके से इन्वेस्ट करो, अपने जीडीपी का अच्छा प्रतिशत अपने हेल्थ केयर पर लगाओ, तो इससे काफ़ी बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। उसमें बताया गया भाई जो पुअरेस्ट सिटीज़न है उनको काफ़ी ज़्यादा आपको आगे लेकर चलना पड़ेगा, वरना ऐसे क्राइसिस हमें आने वाले टाइम पर देखते रहने वो मिलेंगे और फिर ऐसे क्राइसिस झेल नहीं पाएगी वो कम्युनिटी। नाउ उसके बाद नेक्स्ट में आर्टिकल में यहाँ पर यह बताया गया कि भाई जो पीएफ है, आप जिसे हम लोग बोलते हैं आप प्रोविडेंट फंड, आपका पीएफ कटता है ना, तो साल फिर जब आप रिटायर्ड होते हो तो साथ में कुछ पैसा मिल जाता है इकट्ठा। तो जो पीएफ कटता है इस पर बताया जा रहा है कि भाई जो प्रपोज टैक्स है पीएफ पर, आपका जो भी कट रहा है पीएफ, उस पर प्रपोज टैक्स, चलो प्रपोज टैक्स लगाया गया, ठीक है। पहली बात तो बजट के अंदर यहाँ पे 2021-22 का इसमें प्रपोज टैक्स लगाया गया। प्रपोज टैक्स में बताया गया भाई चलो सही है, इसके पीछे लॉजिक है, लेकिन आपको थोड़ा सा डिटेल में बताना पड़ेगा। डिटेल में जानने की काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता है कि भाई यहाँ पर क्या-क्या इसके पीछे रीजंस हैं, क्या-क्या बेनिफिट्स होंगे, क्या प्रोज हैं, क्या कॉन्स हैं, ये सारी चीज़ें डिटेल में बतानी पड़ेंगी, ठीक है। नाउ उसके बाद आज का ये नेक्स्ट एडिटोरियल है। इस एडिटोरियल के अंदर बात करी गई है hitting the right notes with the health budget. तो जो यूनियन बजट आया है अभी आप लोगों को मालूम है, फर्स्ट ऑफ फरवरी को एक बजट आया। बजट के अंदर बताया गया कि भाई हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे तारीफ करी गई है बजट की। हम लोगों ने काफ़ी अच्छा, काफ़ी तगड़ा इन्वेस्टमेंट किया है हेल्थ सेक्टर के अंदर, और इस ऐसा हमें करना भी है। अपने हेल्थ सेक्टर के ऊपर हमें काफ़ी ज़्यादा फोकस के देकर चलना है, क्योंकि पोस्ट कोविड एरा भी हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। हमें क्या करना है, अपने हेल्थ को अच्छी तरीके से डेवलप करना है ताकि हम किसी भी बीमारी से, किसी भी पर्टिकुलर डिजीज़ से ईजिली लड़ पाएँ। तो ऐसा हमें कोविड नाइन्टीन ने अपनी सीख दे दी है। नाउ ये है आज का आपका होमवर्क, और ये वाला आर्टिकल आप लोगों को पढ़ना है। क्या है मनी वर्सेस हैप्पीनेस, तो बहुत ही दमदार आर्टिकल, ज़रूर पढ़ना। क्या आपको अच्छा लगा इसके अंदर ये ज़रूर बताना, मनी वर्सेस हैप्पीनेस को, ठीक है। ये हमने एक ओवरव्यू लिया है, सोचना मत कि हमने एडिटोरियल खत्म कर दिया, ये हमने करंट डे के ओवरव्यू लिया है कि आज का एडिटोरियल क्या कहना चाहते हैं। इसको हम लोग बहुत ही ज़्यादा डीपली डिटेल के अंदर नेक्स्ट डे में एक्सप्लेन करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पता चल गया बेसिकली क्या यहाँ पे एडिटोरियल्स कह रहे हैं। चलो अब हम लोग अपने प्रीवियस वाले एडिटोरियल को डिटेल के अंदर डिस्कशन करते हैं।
नाउ तो ये है हमारे कल के एडिटोरियल जिनका हमें डिस्कशन करना है। कल हमने एक ओवरव्यू लिया था। तो सबसे पहला आर्टिकल बात करता है आज के टाइम पर ट्विटर को लेकर। तो भारत के अंदर ट्विटर को लेकर बहुत सारे डिस्प्यूट देखने को मिलेगा। सबसे पहले अगर हम बात करें ये सारी चीज़ें स्टार्ट कहाँ से होती हैं, स्टार्ट होती हैं 26 जनवरी से। 26 जनवरी रिपब्लिक डे, गणतंत्र दिवस पर हमने देखा कि बहुत ज़्यादा वायलेंस क्रिएट हुआ, फार्मर्स ट्रैक्टर रैली देखने को मिली थी और फिर उसके बाद फार्मर्स के बीच में और पुलिस के बीच में झड़प देखने को मिली। तो उसके बाद बहुत सारे लोग ट्विटर पर बहुत उल्टे सीधे मैसेजेस ट्रेंड हो रहे थे। जैसे कि अगर हम बात करें, ऑथर के द्वारा बोला गया कि भाई जो है सरकार के खिलाफ बहुत सारे मैसेजेस ट्रेंड हो रहे थे, ठीक है। उसके बाद सरकार ने बोला ट्विटर से, ट्विटर से रिक्वेस्ट करी कि भाई जो भी यहाँ पे ये हेटफुल कंटेंट फैल रहा है ट्विटर पर, कंट्री के खिलाफ, हमारे देश के खिलाफ जो भी कंटेंट फैल रहा है, इन सब के अकाउंट्स को बैन कर दिया जाए, ठीक है। तो यहाँ पे ट्विटर ने स्टेप उठाया, बहुत सारे लोगों के अकाउंट्स को बैन कर दिया था कुछ दिन तक, फिर उसके बाद वापस से रिस्टोर कर दिया। लेकिन सरकार फिर बोलती है भाई फिर से आपको ये ट्विटर पे बैन करना है, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पर ट्विटर ऐसा नहीं करता। ट्विटर ने बोला भाई हमारी पॉलिसी के अंदर ये सारी चीज़ें नहीं है। फिर उसी के बाद से ये सारी चीज़ें देखने को मिली। तो भारत सरकार और ट्विटर के बीच में ये बेसिकली एक लड़ाई है। तो फिर बहुत सारे जो भारत सरकार के लोग हैं, गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं, उन्होंने डिसाइड किया वो दूसरे ऐप की तरफ बढ़ेंगे। उन्होंने डिसाइड किया वो लोग कू ऐप की तरफ जाएंगे। तो वो कू ऐप की तरफ काफ़ी लोग बढ़ भी चुके हैं, बहुत सारे लोगों का अकाउंट वेरीफाई भी हो चुका है। तो ट्विटर के अलावा यहाँ पे दूसरा ऐप आ चुका है, एक ऑल्टरनेटिव हमारे इंडिया के अंदर, वो है कू ऐप। तो बेसिकली वही बताई गई है। अब यहाँ पर इंडिया, अब सबसे बड़ी बात आपको यहाँ पे ये सोचने को मिलेगा कि भाई जो इंडिया के पास ऐसी कौन सी पावर है कि इंडिया ट्विटर से कह रहा है कि भाई आप इन अकाउंट्स को बैन करो। तो जी हाँ, ऐसी पावर है, IT power, ठीक है। आईटी, आईटी सेक्शन 69 जो है यहाँ पर ये पावर यूज़ करी जाती है 69 ए की। और यहाँ पे पावर नहीं, बेसिकली एक लॉ है, information technology, information technology act, information technology act है, इसका सेक्शन 69 ए बोलता है कि भाई इंडिया के खिलाफ अगर कोई भी सोशल मीडिया पर कोई भी चीज़ चलती है तो वहाँ पर वो बैन करने के लिए पूरी तरह से रेडी रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें जानना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, आपको क्लियर हो गया होगा। नाउ बराबर वाला आर्टिकल भाई, वही रोता पिड़ता आर्टिकल, वही चीज़ें वापस से अभी हमने डिस्कस किया लद्दाख के अंदर, यानी कि जो हमारा पेगोंग सो लेक है वहाँ पर इंडिया और चाइना के बीच में डिसएंगेजमेंट देखने को मिला है। और हमने अभी डिस्कस किया कि जो डिसएंगेजमेंट वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा 2 से 3 दिन में, इंडिया और चाइना के सोल्जर्स जो हैं वापस से अपनी अपनी जगह पर पहुंच जाएंगे। ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया इसको, ठीक है। आपको, मुझे नहीं लगता कि आपको ज़रूरत पड़नी चाहिए इसको कवर करने के लिए, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया कि भाई सिचुएशन कब से स्टार्ट है, लगभग 1 साल हो गया, मार्च से ही जो है ये सिचुएशन स्टार्ट हो चुकी है। भाई इंडिया चाइना के बीच में डिस्प्यूट देख रहे हैं हम लोग, लगातार हमने 1 साल तक जारी देखा, लगातार 1 साल तक कमांडर लेवल्स की टॉक हो रही है, तो थोड़ा बहुत अब सोल्यूशन निकल कर आया है। दोनों ने डिसाइड किया है कि भाई डिसएंगेजमेंट करेंगे और जो ये प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं इनको ये सॉल्व करेंगे, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया।
नाउ नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ बढ़ेंगे। यहाँ पे बात करी जा रही है टेली हेल्थ की। टेली हेल्थ मतलब कि भाई आज के टाइम पर ऑनलाइन का ज़माना है, सारी चीज़ें फ़ोन पे ही, आप सभी के पास फ़ोन है तो ऑनलाइन आप कह सकते हो कि फ़ोन के थ्रू ही अपना पूरा का पूरा चेकअप कर रहे हो, डॉक्टर से कंसल्ट कर रहे हो, ठीक है, अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके मेडिसिन ले रहे हो, तो जो पूरा का पूरा जो आप कह सकते हो टेलीफोन के थ्रू हो रहा है, इस वजह से यहाँ पे बोला जा रहा है इसे टेली हेल्थ, ठीक है। तो आज के टाइम पर मोबाइल से पूरी की पूरी यहाँ पर चीज़ें देखने को मिलती हैं, सारी चीज़ें हो जाती हैं, तो उसी को लेकर बोला गया टेली हेल्थ आज के टाइम पर इंडिया में काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है, बढ़ना भी चाहिए क्योंकि इस कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक ने काफ़ी कुछ सिखाया है। तो बहुत सारे लेसन्स हैं जो कि इस पेंडेमिक से हम लोगों ने सीखे हैं कि किस तरीके से हम लोग को हेल्थ केयर को लेकर चलना है। तो सबसे पहले तो नोवल कोरोना वायरस पेंडेमिक ने बहुत सारी चीज़ें सिखाई, वही चीज़ें बार बार रिपीट करी जा रही हैं। बोला गया भाई लॉकडाउन लगा, लॉकडाउन के अंदर जो भी आप कह सकते हो किसी को अगर इमरजेंसी केयर नहीं है तो वो नहीं जा रहा था हॉस्पिटल, बंदा घर पे ही बैठकर कोई ना कोई दवाई खाकर ठीक हो रहे थे सभी लोग। तो इस तरीके से यहाँ पर एक सर्वे हुआ जो कि कंडक्ट करा डब्ल्यू एच ओ ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने 105 कंट्री में, और उसमें ये पता लगा कि भाई लोग हॉस्पिटल जा ही नहीं रहे थे, बहुत मुश्किल से अगर कोई ज़्यादा खतरनाक सिचुएशन है तभी लोग हॉस्पिटल घूम रहे थे, अदरवाइज़ यहाँ पे हॉस्पिटल नहीं गए। तो बस जो बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं तो वो कैसे सॉल्व हुई, वो हुई है टेली हेल्थ के थ्रू, टेली मेडिसिन के थ्रू। तो ये टेली मेडिसिन का ट्रेंड जो है काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो हुआ है कोविड नाइन्टीन के टाइम पर, और आने वाले टाइम पर भी ग्रो होना चाहिए क्योंकि इसके बहुत सारे फ़ायदे भी हैं। आप घर पे बैठकर अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर कर ये मेडिसिन ले सकते हो, डॉक्टर से कंसल्ट करके अपना पूरा का पूरा इलाज करा सकते हो, ठीक है। तो ये जो टेक्नोलॉजी है ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और इसको यूज़ हम लोगों ने काफ़ी बढ़िया तरीके से किया है। आने वाले टाइम पे भी हम लोगों को इसका यूज़ जो है काफ़ी अच्छी तरीके से बढ़ाना पड़ेगा, तो आगे जाके चीज़ें अच्छी तरीके से हो पाएंगी, क्योंकि इंडिया के अंदर जो है टेली हेल्थ काफ़ी अच्छी तरीके से रैंप अप कर सकता है, यानी बढ़ सकता है, जैसा कि बढ़ भी रहा है। क्यों भाई, एक तो पहली बात नेट पैक बहुत सस्ता है, one point five G B data आपको डेढ़ जी बी डेटा रोज़ मिलता है। आपको क्या करते हो पूरे दिन जो है डेढ़ जी बी डेटा उड़ाते हो आराम से फ़ोन पर बै-, फ़ोन में बैठ के, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर ये जो पूरी तरह डेटा है ये हेल्प कर सकता है आपका एक डिजिटल हेल्थ की तरफ। तो यहाँ पर इससे क्रिएट हो सकता है एक पूरा का पूरा डिजिटल हेल्थ का सिस्टम, और ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है आने वाले टाइम पर। फिर उसके बाद ये हमारा लास्ट एडिटोरियल है, बात करी गई है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है बट यहाँ पे मैं बताता हूँ क्या बोला गया है। एडिटोरियल्स वो तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि हमने आज डिस्कस किए हैं, ये तीनों के तीनों एडिटोरियल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये एडिटोरियल, ये एडिटोरियल इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। यहाँ पे बात करी गई है कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन की हेजिटेंसी को लेकर कि भाई देखो वैक्सीन जारी करी गई और वैक्सीन आने के साथ साथ बहुत सारी मिस इन्फॉर्मेशन भी फैली है मार्केट के अंदर, बहुत सारी अफवाहें फैली हैं। तो सबसे पहली बात हमें काम करना पड़ेगा उन अफवाहों को टैकल करने के लिए, उन अफवाहों से बचना पड़ेगा क्योंकि ऐसी अफवाहें काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होती हैं। और आप लोगों को मालूम होगा कि भाई ये अफवाहें जो आधी अधूरी नॉलेज वाली फैलाते हैं, और आधी अधूरी नॉलेज होती है बहुत ज़्यादा खतरनाक। ठीक है, तो वही सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं कि भाई एक जो मिस इन्फॉर्मेशन है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के खिलाफ, ये बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है और उससे आप लोग को बचकर रहना पड़ेगा। ओके, तो गाइज इसी के साथ होता है आज का हमारा न्यूज़पेपर एनालिसिस समाप्त। आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। नाउ मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.